एच्पीसी के पूरव अध्यक्ष तत्था बर्तमान में निदेशक अनुराक ठाकुर के परियासों से पूरे हिमांचल परदीस में क्रिकेट खेलों को ग्रामिन स्थर पर पहुंचाने और प्रतिभाग्यों की खोस के लिए खेले जा रहे सत्तर क्रिकेट अकैडमियों के कड़ी में गुमार्मी क्रिकेट अकैडमी का शुभरंब 15 मई से होगा जिसके लिए गुमार्मी में ट्राइल लिये गए ये जानकारी देते हुए बिलासपुर क्रिकर संग के सची विशाल जगोता ने बताया कि हिम सर्वोधिय स्कूल के मैद चैन प्रक्रिया की गई जिसमें 90 बच्चों ने ट्राइल में भाग लिया जिसमें से 30 खिलाडियों ने इस ट्राइल को उतिर्ण कर लिया है ट्राइल में 16 साल से कम के खिलाडियों ने भाग लिया उन्होंने बताया कि गुमार्मी में कुल 40 सीटों के लिए चैन होना था ज इन में से 30-40 वह 10 चात्राइं शामिल करनी थी पर ट्राइल के दौरान दो चात्राइं आई थी और उन्होंने ट्राइल देने से संकोच किया जगोता ने कहा कि हमें उमीद है कि भविश्य में चात्राइं भी जरूर भाग लेंगी बीपिल आई आई डीपी तो था जिसके माबाप नहीं है उन बच्चों को मुफ्त में कोचिंग दी जाएगी जगोता ने बताया कि पहले इस तरह की अकैडमी जिलासतर पर हुआ करती थी पर हिमाचल परदेश क्रिकेट एसोसियेशन के निर्मान अनसार अब उपंडल सतर प पोठी पुरा और जुखाला में इस तरह के अकैडमिया खोली जाएगी अकैडमियों में उचसतर ये कोच भी बच्चों को क्रिकेट की बारिक्यों को सिखाएंगे। इस जेन प्रक्रिया में उमेश कौतम प्रभारी जबकी वरुन शर्मा वो आशिश कपिल को सदस्य के र अध्यक्ष एवं वर्तमान में निदेशक हमारे यहां से सांसद शिरियन राग सिंग ठाकुर्जी के प्रयासों से घुमार्मी में जहां पिछले कई सालों से यह डिमांड थी कि यहां पर एक क्रिकेट अकैडमी होनी चाहिए इस साल उन्होंने जिला क्रिकेट संग को यह के ट्राल थे असी बच्चों ने ट्राल दिया बहुत खुशी है तीस बच्चे हम सेलेक्ट करेंगे मैं गुमार्मी के क्रिकेट की उजवल बविश्य की कामना करता हूँ